अध्याय एक, श्लोक चौदह, भगवत गीता। तथा श्वेतैर्हयैर्युक्ते महती चन्दने स्थितौ माधवा पाण्डवाश्चैव दिव्यौ शङ्खौ प्रदधमतुः। अनुवाद। इसके उपरांत श्वेत अश्वों से युक्त महान रथ पर बैठे माधव और पांडुपुत्र ने अपने दिव्य शंखों को बड़ी ज़ोर से बजाया। व्याख्या। अंत में दूसरे पात्रों को छोड़ इस श्लोक में दृश्य भागवत गीता के दो महानायकों श्री कृष्ण और अर्जुन पर जाकर स्थित हो गया है, जिनके संवाद पर पूरी भागवत गीता आधारित है। जब कौरव सेना के वाद्य यंत्रों का कोलाहल थमने लगा, तब पांडवों की सेना से सफ़ेद घोड़ों द्वारा खींचे गए अग्निदेव के भव्य रथ पर बैठे श्री कृष्ण और अर्जुन दोनों ने अपने दिव्य शंखों को बजाना शुरू किया, जिससे पांडवों की सेना का उत्साह बढ़ गया। श्री कृष्ण और अर्जुन का यह शंखनाद प्रत्युत्तर है कौरवों के सेनापति भीष्म की युद्ध की ललकार का कि पांडवों को यह युद्ध की चुनौती स्वीकार है। भीष्म के शंखनाद का प्रति उत्तर श्री कृष्ण के शंख के रिस्पंदन ने दिया। कैसा दिव्य और अलौकिक दृश्य होगा, जहाँ सिंह की दहाड़ की गर्जना का प्रति उत्तर स्वयं दिव्य श्री कृष्ण के प्रेम ने दिया। यह स्पंदन और रिस्पंदन इस वैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित था कि प्रकृति में हर क्रिया के बराबर और विपरीत एक प्रतिक्रिया होती है, जिससे पृथ्वी में संतुलन बना रहता है। अगर भीष्म के शंखनाद के स्पंदन का प्रति उत्तर भीम ने दिया होता तो वह रिस्पंदन क्रोध से भरा होता, जो प्रकृति के नियम के विरुद्ध होता। पर ऐसा नहीं हुआ। श्री कृष्ण के पालौकिक शंख के नाद ने रणभूमि को प्रसन्नता और आह्लाद से भर दिया। यह शंखनाद इस बात को भी दर्शाता है कि युद्ध शुरू होने की घोषणा पहले कौरवों ने की थी, पांडवों ने तो सिर्फ़ उसका प्रति उत्तर दिया। भीष्म कौरव सेना के सेनापति थे तो उनके शंखनाद का प्रति उत्तर पांडव सेना के सेनापति भीम को देना चाहिए था, पर ऐसा नहीं हुआ। क्यों? भीष्म के शंखनाद का प्रति उत्तर श्री कृष्ण के शंख के रिस्पंदन ने दिया। यह इस बात का प्रतीक था कि पांडव यह युद्ध केवल दिव्य श्री कृष्ण के निमित्त मात्र बन श्री कृष्ण की छत्र छाया में लड़ रहे थे। इस श्लोक में श्री कृष्ण को माधव के रूप में संबोधित किया गया है, जिसका अर्थ माधवी के पति यानी भाग्य की देवी लक्ष्मी के पति है। इसका अर्थ यह भी है कि विजय निश्चित ही अर्जुन की होने वाली है, क्योंकि भाग्य की देवी हमेशा अपने पति भगवान श्री विष्णु के साथ विराजमान रहती हैं।
और श्री कृष्ण भगवान श्री विष्णु के आठवें अवतार हैं। यह वाक्य भगवत गीता के अंतिम श्लोक, अध्याय 18 श्लोक 88 के अनुरूप है। यत्र योगेश्वर कृष्णो, यत्र पार्थो धनुर्धर, तत्र श्री विजयो भूतिर्ध्रुवा। अर्थात जहाँ सभी योगों के स्वामी श्री कृष्ण उपस्थित हैं और जहाँ सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर अर्जुन है, वहीं पर अनंत श्री विजय है। इसके अतिरिक्त श्री कृष्ण और अर्जुन दोनों के शंखों को पारलौकिक के रूप में वर्णित किया गया है, जो मानवीय इंद्रियों से परे है, क्योंकि दिव्य श्री कृष्ण से संबंधित हर एक वस्तु दिव्य ही होती है। उनके सहस्त्र नाम पारलौकिक हैं। उन्होंने जो कुछ कहा वह भी पारलौकिक है। उनकी बांसुरी से निकला संगीत भी पारलौकिक है। उनके शस्त्र भी पारलौकिक हैं और उनका शंख भी पारलौकिक है। इसके अलावा पांडवों की जीत स्वाभाविक इसलिए भी है क्योंकि अर्जुन भगवान अग्नि के दिए हुए रथ पर सवार थे, जिसे देवताओं के वास्तुकार विश्वकर्मा ने बनाया था। इस रथ की एक विशेषता यह थी कि इस पर सवार योद्धा इस पूरे ब्रह्मांड में कहीं भी युद्ध जीतने में सक्षम होगा। इस श्लोक से हमें यह सीख मिलती है कि मनुष्य जीवन चुनौतियों से भरा हुआ है और हमें हर चुनौती को प्रसन्नता से स्वीकार करना चाहिए, तभी हम वास्तविक रूप में जीवन को पूर्णतः जी पाएंगे। अगर आपको मेरी इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the mystic demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा।